नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में आज से सोमवार सुबह छः बजे तक पूर्ण लॉकडाउन। झारखंड में शनिवार की शाम चार बजे से अड़तीस घंटे का लॉकडाउन शुरू हो गया है, जो सोमवार चौदह जून की सुबह छः बजे तक प्रभावी रहेगा। इस अवधि में सब्जी, फल, दूध, मिठाई व किराना की दुकान सहित सभी दुकानें बंद रहेंगी। आवागमन भी बंद रहेगा। बहुत जरूरी न हो तो घरों से बाहर नहीं निकले। निजी वाहनों सहित सभी तरह के आवागमन बंद रहेंगे। सिर्फ मालवाहक वाहनों को छूट दी गई है। बता दें, विशेष परिस्थितियों में या स्वास्थ्य कारणों से अस्पताल जा रहे लोगों को छूट दी गई है। झारखंड में मानसून दस्तक देने को है। बता दें, बंगाल की खाड़ी में बने निम्न दबाव के कारण इस बार समय से पहले झारखंड में मानसून के प्रवेश करने का अनुमान है। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो रविवार तक राज्य में मानसून प्रवेश कर सकता है। बता दें, तेरह जून को कहीं कहीं भारी बारिश हो सकती है। अगले पाँच दिनों तक झारखंड में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। जैक बोर्ड की परीक्षाओं का परिणाम सीबीएसई व अन्य बोर्ड के साथ होगा जारी। मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि कोरोना संक्रमण को देखते हुए बच्चों के हित में झारखंड एकेडमिक काउंसिल की दसवीं एवं बारहवीं की परीक्षा रद्द करने का निर्णय लिया गया है। उनके अनुसार जैक बोर्ड की भी इन दोनों परीक्षाओं का परिणाम सीबीएसई एवं अन्य बोर्ड के साथ या पहले जारी किया जाएगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि चूंकि सीबीएसई, आईसीएसई तथा कई अन्य राज्यों द्वारा दसवीं और बारहवीं की परीक्षा रद्द करने के साथ ही परीक्षाफल के प्रकाशन की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। ऐसे में झारखंड बोर्ड से पंजीकृत विद्यार्थियों के हित में आवश्यक होगा कि अन्य सभी बोर्ड के साथ ही अथवा उसके कुछ दिन पहले या तुरंत बाद झारखंड बोर्ड का भी परीक्षाफल प्रकाशित हो। झारखंड बोर्ड दसवीं बारहवीं के छात्रों का आंतरिक मूल्यांकन तीस जून तक। झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक की मैट्रिक और इंटरमीडिएट का रिजल्ट तैयार करने के लिए इंटरनल असेसमेंट की प्रक्रिया अगले सप्ताह शुरू हो जाएगी। तीस जून तक सभी स्कूलों को इंटरनल असेसमेंट की प्रक्रिया पूरी करनी होगी। जैक इसके लिए एक पोर्टल भी तैयार कर रहा है, जिसमें स्कूलों को इंटरनल असेसमेंट और प्रैक्टिकल का नंबर अपलोड करना होगा। इसको लेकर अगले सप्ताह जैक की ओर से गाइडलाइन जारी कर दी जाएगी। बता दें, शनिवार को सभी क्षेत्रीय शिक्षा उपनिदेशक और जिला शिक्षा पदाधिकारी की वर्चुअल बैठक में जैक ने इसके संकेत दिए हैं। झारखंड के कस्तूरबा विद्यालयों में शिक्षिकाओं एवं अन्य कर्मियों के छह सौ बत्तीस पदों पर बहाली, इकतीस जुलाई अंतिम तिथि। झारखंड के दो सौ तीन कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालयों में शिक्षिकाओं एवं अन्य कर्मियों के छह सौ बत्तीस पद रिक्त हैं। राज्य सरकार द्वारा इन पदों को भरने के लिए बार बार निर्देश दिए जाने के बाद भी इन्हें भरा नहीं जाता। अब स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव राजेश शर्मा ने इन पदों को भरने के लिए समय सीमा निर्धारित कर दी है।
उन्होंने सभी उपायुक्तों व जिला शिक्षा पदाधिकारियों को इन पदों को भरने के लिए समय सीमा तय कर दी है। शिक्षा सचिव ने निर्धारित समय सीमा के अंदर सारी प्रक्रिया पूरी करते हुए इकतीस जुलाई तक नियुक्ति प्रक्रिया पूरी करने को कहा है। पंद्रह अगस्त तक चयनित शिक्षिकाओं एवं कर्मियों का विद्यालयों में पदस्थापना कर दिया जाएगा। दसवीं व बारहवीं के विद्यार्थियों के मूल्यांकन के लिए मापदंड तय। कोरोना संक्रमण को देखते हुए झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक की दसवीं और बारहवीं की परीक्षा रद्द करने के बाद राज्य सरकार ने इन परीक्षाओं में शामिल होने वाले विद्यार्थियों के मूल्यांकन के लिए मापदंड तय कर दिए हैं। इसके तहत दसवीं कक्षाओं के विद्यार्थियों को नौवीं की परीक्षा तथा बारहवीं के विद्यार्थियों को ग्यारहवीं की परीक्षा में मिले अंकों के आधार पर मूल्यांकन किया जाएगा। बता दें, इसके आधार पर उन्हें अंक दिए जाएंगे। साथ ही व्यवहारिक परीक्षा तथा आंतरिक मूल्यांकन के अंक भी जोड़ेंगे। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने इस पर अपनी स्वीकृति दे दी है। झारखंड में 30 से 33 प्रतिशत बच्चों को ही डिजिटल एजुकेशन। कोरोना महामारी के कारण पैदा हुए हालात के बीच राज्य में 30 से 33 प्रतिशत बच्चों को ही ऑनलाइन माध्यम से जोड़कर पठन पाठन कराया जा रहा है। लिहाजा बच्चों की पढ़ाई को एक बार फिर पटरी पर लाने के लिए राज्य परियोजना निदेशक शैलेश कुमार चौरसिया की ओर से सभी प्रमंडल के आरडीडीई, जिले के डीईओ व डीएससी को पत्र भेजा गया है। इसमें कहा गया है कि विद्यालय प्रबंधन समिति के सदस्यों को राज्य स्तर के वेबिनार के माध्यम से जोड़कर सीधा संवाद निरंतर प्रारंभ किया जा रहा है। इसमें ऑनलाइन प्रशिक्षण दिया जाएगा। यह कार्यक्रम राज्य के सभी पांच प्रमंडल में अलग अलग तिथियों को 14 से 18 जून के बीच आयोजित होगा। बाल श्रम समाज के लिए कलंक, मिलकर बदलेंगे मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा कि जीवन यापन के लिए बाल श्रम समाज के लिए किसी कलंक से कम नहीं है। दुर्भाग्य से झारखंड जैसे प्राकृतिक संसाधनों से परिपूर्ण और असीम संभावनाओं वाले राज्य में भी बच्चे और बड़े जीवन यापन के लिए संघर्ष कर रहे हैं। एक समाज के रूप में हमें मिलकर इसे बदलना है। बता दें, मुख्यमंत्री ने यह ट्वीट बाल श्रम निषेध दिवस के मौके पर किया। वहीं महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा मंत्री जोबा मांझी ने कहा कि बाल श्रम कानून अपराध है, साथ ही सामाजिक दृष्टिकोण से भी यह गलत है। आइए हम सब मिलकर विश्व बाल श्रम निषेध दिवस के अवसर पर शपथ ले कि बाल श्रम को किसी भी हालात में प्रश्रय नहीं देंगे। रांची में 400 पुलिसकर्मियों की तैनाती में फ्लैग मार्च। झारखंड में पूर्ण लॉकडाउन के आदेश को सफल बनाने के लिए शनिवार को रांची पुलिस के अफसर सड़क पर उतर आए। शनिवार शाम पाँच बजे अल्बर्ट एक्का चौक से फ्लैग मार्च निकाला गया। बता दें, सिटी एसपी सौरभ के नेतृत्व में फ्लैग मार्च सुजाता चौक तक किया गया। इस दौरान पुलिस की टीम ने ऐलान किया कि अभी से सोमवार सुबह छह बजे तक घर से नहीं निकले, आदेश का उल्लंघन करने वालों को महंगा पड़ सकता है।
भारत में पैंसठ हज़ार चार सौ पचपन नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या तीन लाख सत्तर हज़ार एक सौ अड़सठ है। वहीं भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या दस लाख सत्ताईस हज़ार दो सौ इकहत्तर है।
लातेहार में शिकार खेलने गया युवक को नक्सली समझकर पुलिस ने मार दी गोली। लातेहार जिले के गारू प्रखंड के पीरी जंगल में पुलिस के साथ कथित मुठभेड़ में नक्सली के भ्रम में एक ग्रामीण युवक मारा गया। बता दें, इसको लेकर इलाके के ग्रामीणों ने जमकर बवाल किया और पुलिस टीम को घेर लिया। यह घटना शनिवार सुबह की है। ग्रामीणों का आरोप है कि पुलिस ने परंपरागत शिकार कर निकले युवक को मार डाला और उसे मुठभेड़ का नाम दे रही है। बता दें, लातेहार के एसपी ने भी स्वीकार किया है कि इस घटना में मारा गया युवक नक्सली नहीं है। उन्होंने कहा है कि घटना की जांच हो रही है और ग्रामीणों के साथ न्याय होगा। खूंटी जिले में घर घर जाकर किया जा रहा है लोगों का टीकाकरण। खूंटी जिले के सभी छह प्रखंडों में संचालित मोबाइल वैक्सीनेशन वाहन के माध्यम से लोगों का टीकाकरण किया जा रहा है। साथ ही टीका लेने के बाद भी कोविड अनुरूप व्यवहारों का उचित अनुपालन करने की सलाह दी जा रही है। बता दें, लाभार्थियों को कोविड का टीका स्वास्थ्य विभाग द्वारा निर्धारित सरकारी टीके केंद्रों में निःशुल्क लगाया जा रहा है। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो तेरह को लौट सकते हैं रांची। झारखंड के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो तेरह जून को रांची लौट सकते हैं। वह पिछले कई महीनों से चेन्नई के एमजीएम अस्पताल में भर्ती हैं। जानकारी के अनुसार उनको लाने के लिए रिम्स से दो चिकित्सकों की टीम चेन्नई रवाना हो गई है। बता दें, रिम्स के चिकित्सक चेन्नई में मंत्री का प्राइमरी चेकअप करेंगे। इसके बाद वे सीधे मंत्री को लेकर रांची के लिए रवाना होंगे। केंद्रीय वित्त मंत्री ने राज्यों की मांग को अनसुना किया। रामेश्वर उरांव। झारखंड के वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने कहा कि केंद्र सरकार ने स्वास्थ्य उपकरणों पर लगने वाले जीएसटी को शून्य प्रतिशत करने की राज्यों की मांग को केंद्रीय वित्त मंत्री ने अनसुना कर दिया है। उरांव शनिवार को केंद्रीय वित्त मंत्री डॉक्टर निर्मला सीतारमण की अध्यक्षता में आयोजित वर्चुअल बैठक में हिस्सा ले रहे थे। उन्होंने कहा कि पिछले सौ वर्षों में ऐसी महामारी नहीं देखी गई। ऐसे में ऑक्सीजन कंसंट्रेटर, पल्स ऑक्सीमीटर, दवाइयां सहित अन्य सभी प्रकार के स्वास्थ्य उपकरणों पर जीएसटी शून्य प्रतिशत करने का आग्रह 28 मई की बैठक में अनुरोध किया गया था। इस प्रकार की मांग गैर भाजपा शासित नौ प्रदेशों ने भी किया था। झारखंड में ब्लैक फंगस के चार नए मरीज। झारखंड में शनिवार को ब्लैक फंगस के चार नए मरीज मिले हैं। इनमें एक मरीज में ब्लैक फंगस के लक्षण पाए गए हैं, जबकि तीन मरीज संदिग्ध हैं। राज्य में ब्लैक फंगस के मरीजों की कुल संख्या 125 हो गई है। स्वास्थ्य विभाग के नोडल पदाधिकारी सिद्धार्थ त्रिपाठी ने शनिवार को प्रेस वार्ता में यह जानकारी दी। उन्होंने बताया कि कोविड 19 के वर्तमान में कुल बयालीस सौ बीस सक्रिय मामले हैं। कोरोना के टीके से न घबराए गुमला उपायुक्त। गुमला उपायुक्त शिशिर कुमार सिन्हा ने कहा कि कोरोना के टीके से न घबराएं और अपनी बारी आने पर निर्भीक होकर टीका लगवाएं। उपायुक्त शनिवार को पालकोट प्रखंड के कोलेंग पंचायत के गांवों का भ्रमण कर रहे थे। उन्होंने कहा कि टीके के प्रति फैलने वाली भ्रांतियों पर अंकुश लगाते हुए लोगों से इन अफवाहों और भ्रांतियों पर विश्वास न करने की अपील की।
इस दौरान उपायुक्त ने सेमरा पंचायत के सड़क टोली ग्राम स्थित राजकीयकृत उत्क्रमित मध्य विद्यालय में संचालित कोविड टीकाकरण केंद्र का निरीक्षण भी किया। कोरोना से हुई मौत का आंकड़ा छिपा रही हेमंत सरकार, बीजेपी। कोरोना संक्रमण से हुई मौत के आंकड़े पर भाजपा के प्रवक्ता अविनेश कुमार ने हेमंत सरकार पर हमला बोला है। अविनेश कुमार ने शनिवार को कहा कि हेमंत सोरेन की सरकार स्वास्थ्य के मामले में फेल है। कोरोना काल में हुए मौत के आंकड़े छुपा रही है। कई अध्ययन से यह बात जगजाहिर हो चुका है कि सरकार कोरोना से हुई मौत का आंकड़ा गलत बता रही है। कोरोना संक्रमण से बड़ी संख्या में लोगों की मौत हुई है। सरकार मामले में जांच करवाते हुए सही व तथ्यपरक आंकड़ा प्रस्तुत करे, आम जनता के आंखों में धूल झोंकना बंद करे। रूपा तिर्की मामला, बहन माना तो रिश्ता का फर्ज निभाए सीएम दीपक प्रकाश। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने मुख्यमंत्री के उस बयान का स्वागत किया है जिसमें उन्होंने रूपा तिर्की को बहन समान मानते हुए उसे न्याय दिलाने की बात कही है। प्रकाश ने शनिवार को कहा कि राज्य की होनहार बेटी अब इस दुनिया में नहीं है, लेकिन उनकी मां एवं परिजन उसे न्याय दिलाने के लिए सरकार से एक ही अनुरोध कर रहे हैं, वह है उनके हत्या की सीबीआई जांच। उनके परिजनों के साथ जनजातीय समाज के कई संगठन भी लगातार यही मांग कर रहे हैं। झारखंड में किन्नरों को मुख्य धारा से जोड़ने की पहल करेगी हेमंत सरकार। किन्नर के प्रति अब समाज और सरकारों का नजरिया तेजी से बदल रहा है। हालांकि समाज व कई राज्यों में यह बदलाव अभी परवान नहीं चढ़ पाया है, लेकिन ओडिशा सरकार की पहल अन्य राज्यों के लिए भी प्रेरणा स्रोत साबित हो सकती है। बता दें, ओडिशा में राज्य सरकार ने पुलिस विभाग में किन्नरों की नियुक्ति की तैयारियां तेज कर दी है। वहां सरकार ने 477 इंस्पेक्टर पद के लिए इसी शनिवार को बाकायदा विज्ञापन भी निकाल दिया है। पलामू में सोमवार सुबह छह बजे तक संपूर्ण लॉकडाउन। उपायुक्त। पलामू जिला में शनिवार शाम चार बजे से सोमवार सुबह छह बजे तक लगाए जाने वाले संपूर्ण लॉकडाउन को सख्ती से लागू किया जाएगा। संबंधित एसडीओ व बीडीओ अपने अपने क्षेत्रों में उक्त निर्देश का सख्ती से अनुपालन कराएंगे। बता दें, ये निर्देश पलामू के उपायुक्त शशि रंजन ने दिया है। वे शनिवार को ni सभागार से एसपी के साथ संयुक्त रूप से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से अधिकारियों से मुखातिब थे। सीएम हेमंत से मिले यूनिसेफ के पदाधिकारी। यूनिसेफ इंडिया के पदाधिकारी ने रांची में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मुलाकात की। मुख्यमंत्री आवासीय कार्यालय में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से यूनिसेफ के पदाधिकारियों ने मुलाकात की तथा कोरोना संक्रमण से निपटने के लिए कई महत्वपूर्ण चिकित्सीय उपकरण मुख्यमंत्री को सौंपा। मुख्यमंत्री कार्यालय की ओर से ट्वीट कर बताया गया कि सीएम हेमंत सोरेन से यूनिसेफ इंडिया के पदाधिकारियों ने मुलाकात की तथा कोरोना वायरस से निपटने हेतु आरटीपीसीआर मशीन, 20 लाख 3 लेयर सर्जिकल मास्क, 800 ऑक्सीजन कंसंट्रेटर, 2 वॉकिंग कूलर, 1 वॉकिंग फ्रीजर, 90 आइस लाइट रेफ्रिजरेटर, 27 डीप फ्रीजर समेत अन्य उपकरण सौंपा।
चतरा में डिजिटल क्लासरूम व ऑक्सीजन प्लांट लगाएगी सीसीएल। सेंट्रल कोलफील्ड लिमिटेड जल्द ही चतरा जिले में आंगनबाड़ी केंद्र का नवीकरण, डिजिटल क्लासरूम एवं ऑक्सीजन प्लांट लगाने का काम शुरू करेगी। इसके लिए सीसीएल और चतरा जिला प्रशासन के बीच एक समझौता पर हस्ताक्षर हुआ है। बता दें, इस समझौते के अंतर्गत चतरा जिला प्रशासन को लगभग तीन करोड़ रुपए प्रदान किया जाएगा। इससे जिले के सौ आंगनबाड़ी केंद्रों को मॉडल आंगनबाड़ी केंद्र के रूप में विकसित करने के साथ साथ तीस स्कूलों में चौवन डिजिटल क्लासरूम एवं कम्युनिटी हेल्थ सेंटर टंडवा में ऑक्सीजन प्लांट स्थापित किया जाएगा। एक जुलाई से नए तरीके से जारी होगी मध्याह्न भोजन के लिए राशि। मध्याह्न भोजन योजना के अंतर्गत राशि की विमुक्ति एवं निधि की उपयोगिता के अनुश्रवण हेतु नवीन वित्तीय प्रबंधन पद्धति एक जुलाई 2021 से लागू हो जाएगी। रांची जिला शिक्षा अधीक्षक कमला सिंह ने आदेश जारी कर कहा है कि मध्याह्न भोजन योजना कोषांग अंतर्गत सभी क्रियान्वयन एजेंसी द्वारा जीरो बैलेंस राशि का एक बैंक खाता संचालित किया जाएगा। सभी एजेंसी सभी मदों की राशि सूद सहित गणना करते हुए 15 जून तक अनिवार्य तौर पर जमा करेंगे और इसकी जानकारी मध्याह्न भोजन कोषांग को देंगे। बेतला रेंज में दीवार खड़ी कर रहा वन विभाग, सरजू राय। झारखंड के पूर्व मंत्री और जमशेदपुर पूर्वी के विधायक सरजू राय ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पत्र लिखकर बेतला रेंज के भाग एक और भाग दो के बीच वन विभाग द्वारा बनाई गई लंबी दीवार को हटाने की मांग की है।
धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दे। Thank you.